हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर SHRIDHAR BODDUL है और मैं आप सबका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल Wise Movie Reviews पर। आज हम रिव्यू करने वाले हैं तमिल मूवी PONNIYINSELVAN या PS1। ये मूवी हिंदी, तमिल और तेलुगु लैंग्वेजेस में 30 सितंबर को पूरी दुनिया में रिलीज़ हुई है। मूवी के निर्माता है मणिरत्नम सर और इस मूवी के मुख्य पात्र है CHIYAANVIKRAM, jayamravi, karthi, ऐश्वर्या राय बच्चन, AISHWARYALEKSHMI, shobhitadhulipala, Trisha, R Parthiban and Prakash Raj. Movie एक एडेप्टेशन है कल्कि कृष्णमूर्ति के नॉवेल का, जिसका नाम PONNIYINSELVAN ही है। नाउ ये नॉवेल का एडेप्टेशन एक मूवी के फॉर्म में बनाने के लिए कई तमिल फिल्म मेकर्स ने ट्राई किया, but because of financial constraints ये किसी भी एरा में पॉसिबल नहीं हो पाया। इन द ईयर 1990 मणिरत्नम खुद ने इस टॉपिक पे फिल्म बनाने की कोशिश की, लेकिन as you know financial constraints ने उनके इस ड्रीम को पूरा नहीं होने दिया। पर मणिरत्नम जी ने अपना ये ड्रीम जिंदा रखा। 2019 में वापस इसके ऊपर काम शुरू हुआ एंड फाइनली 2022 में as we see his dream has come true. तो क्या कहानी है इस मूवी का, या क्या हम एक्सपेक्ट करते हैं? क्या ये मूवी देखनी चाहिए, नहीं देखनी चाहिए, इसके क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है या फ्लॉज है? Let us try to analyse. Movie कहानी बताती है चोला डायनेस्टी की। चोला किंगडम के जो रूलर है सुंदर चोला का रोल निभाया है प्रकाश राज ने। सुंदर चोला एक ऐसे किंग है जो जिनकी तबीयत हमेशा ठीक नहीं रहती, बिकॉज ऑफ एज उनकी तबीयत में हमेशा कुछ ना कुछ खराबी होती रहती है। उनके तीन बच्चे हैं। जो सबसे बड़ा बेटा है उसका नाम है आदित्य कारिकालन। आदित्य कारिकालन का रोल प्ले किया है CHIYAANVIKRAM ने। आदित्य कारिकालन चोला किंगडम का जो ग्रोथ है वो कांची के साइड में कर रहा होता है। In the meanwhile Aditya Karikalan आसपास के जोन्स में जितने भी किंग्स हैं उनको हराते हुए चोला किंगडम को डेवलप करते जाता है। And in one such conquest एक पांड्या क्लैन के जो किंग है वीर पांड्यन, उनके साथ आदित्य कारिकालन का फाइट होता है जिसमें वो वीर पांड्यन को मार देते हैं। Because of this the entire Pandyan clan Chola kingdom का दुश्मन बन जाता है। पांड्यन क्लैन के जो वॉरियर्स रहते हैं वो एक शपथ लेते हैं कि वो आदित्य कारिकालन और चोला किंगडम को ख़त्म करके रहेंगे। जहाँ तक कि उनके छोटे बेटे की बात है, उसका नाम है अरुल मोही। अरुल मोही का रोल प्ले किया है jayamravi ने। jayamravi श्रीलंका के साइड में अपना चोला किंगडम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड इस तरीके से दोनों बेटे बहुत ही सक्सेसफुल हैं अपने कॉन्क्वेस्ट में, जिस तरीके से वो चोला किंगडम को डेवलप कर रहे हैं। अब हो क्या रहा है is that in the kingdom itself, Tanjore जो उनका किंगडम है, मेन किंगडम चोला का किंगडम है, उसमें जो जो काउंसिलर्स हैं या जो मिनिस्टर्स हैं वो चाहते हैं कि जो सुंदर चोला या जो मेन राजा है उसको हटाकर जो उनके कज़िन हैं उनको वो उस पोजीशन पे बिठाना चाहते हैं। कज़िन का नाम मधुरंतकन होता है, जो बेसिकली आदित्य कारिकालन के अंकल है। सो एज you see, ये एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन है। मूवी में कैरेक्टर्स के नाम समझना और कैरेक्टर्स के रिलेशन समझना बहुत डिफ़िकल्ट है। In fact by the time आप ये कैरेक्टर्स को समझ पाओ, ऑलरेडी इंटरवल का टाइम पास हो चुका होता है और उसके बाद का मूवी आपको धीरे धीरे आप ग्रैस्प कर पाओगे। लेकिन अगर आपने कैरेक्टर्स का इन्फॉर्मेशन पहले से ही ले लिया तो शायद आप इस मूवी को बहुत ही बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर पाओगे। क्योंकि ये चोला किंगडम के बारे में है, इसलिए सारे कैरेक्टर्स जो के तमिल नाम्स है, इसलिए आपको कैरेक्टर्स के नाम और उनकी शक्ल को याद रखना बहुत ही टैक्सिंग और डिफ़िकल्ट हो सकता है। जहाँ तक कि फिल्म के लेडीज़ की बात की जाए, ऐश्वर्या राय बच्चन ने नंदिनी का रोल प्ले किया है। नंदिनी एक ऐसी कैरेक्टर है जो आदित्य कारिकालन की लव इंटरेस्ट होती है, लेकिन ड्यू टू सम कॉन्सिक्वेंसेस उसकी शादी पांड्या किंगडम के जो किंग है, जो हम लोग ने स्टार्टिंग में बोला था कि चोला और पांड्या में जब फाइट होता है तो जो वीर पांड्यन मर जाते हैं, ऐश्वर्या राय उसकी वाइफ होती है। सो, जब वीर पांड्यन मर जाते हैं तो ऐश्वर्या राय की शादी चोला किंगडम के जो चीफ ट्रेजरर है पेरिया पज्जुवेटियार, उनके साथ होती है। नाउ ऐश्वर्या राय के इंटेंशंस क्या है? क्या वो पांड्यान पांड्यन किंगडम के ओर से चोला किंगडम के आ, से रिवेंज लेना चाहती है या नहीं, ये तो आपको मूवी देखकर ही समझेगा। मूवी के और फीमेल कैरेक्टर्स है त्रिशा। त्रिशा जो आ, सुंदर चोला की बेटी है। त्रिशा की जो कज़न है उसका नाम her role is played by shobhitadhulipala. So as you see it seems very complicated, पर अगर आप इस मूवी को ध्यान से देखोगे तो ये कैरेक्टर्स आपके माइंड में धीरे धीरे बैठ जाएंगे।
इस मूवी के दो सबसे बड़े फ्लॉज ये है। नंबर वन, अगर आप इस मूवी को ध्यान से नहीं देखते तो आपको ये मूवी बिल्कुल नहीं समझेगा, लेकिन अगर आपने इस मूवी को ध्यान से देखा तो ये movie <clears throat> this movie can become very taxing on your brain. ये क्यों टैक्सिंग हो सकता है is because there is too much of information overload, और इतना इंफॉर्मेशन ओवरलोड के साथ एक मूवी को एंजॉय करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। खैरहाल, सो सिचुएशन ऐसा है कि तीनों तरफ से चोला किंगडम संकट में है। जो चोला किंग है उनकी जान भी खतरे में है और जो दोनों प्रिंसेस है उनकी जान भी खतरे में है। तो क्या जो प्लानर्स है वो सक्सेसफुल होते हैं चोला किंगडम को ख़त्म करने में, या फिर जो प्रिंसेस है या फिर जो त्रिशा है, are they able to save the Chola kingdom from the crisis? This is the crux of the story in part one. जहाँ तक कि screenplay की बात की जाए तो screenplay is very slow. Movie बहुत ही स्लो पेस में चलती है, specially in the first half, and it might be because Maniratnam ji चाहते थे कि कैरेक्टर्स को वो प्रॉपरली एस्टेब्लिश कर पाए, but because of this entire thing, because of the slow pace, audience का एंगेजमेंट का बहुत इशू होता है। ऑडियंस पूरी तरह से एंगेज नहीं हो पाती and because of that audience का इंटरेस्ट लेवल कम होने के चांसेस होते हैं। अलॉन्ग विद दिस मूवी में बहुत सारे अननेसेसरी सॉन्ग्स हैं। ये सॉन्ग्स मूवी के प्रोग्रेशन में हेल्प नहीं करते, रैदर ये मूवी में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स की तरह अपीयर होते हैं। जहाँ तक कि परफॉर्मेंसेस की बात की जाए, performances of all the actors is amazing. Specially इस मूवी में जो karthi का रोल है वो बहुत ही अमेजिंग है। karthi ने एक ऐसा कैरेक्टर का रोल प्ले किया है जो आदित्य कारिकालन के बेस्ट फ्रेंड रहते हैं। सो, उनको इस फिल्म में बहुत मैक्सिमम रोल मिला है और उन्होंने बहुत बढ़िया एक्टिंग की है। जहाँ तक फीमेल्स में बात की जाए तो त्रिशा ने बहुत फैंटास्टिक एक्टिंग किया है। त्रिशा के सपोर्ट में अगर आप shobhitadhulipala को देखें या फिर AISHWARYALEKSHMI को देखें, ये दोनों स्क्रीन पे बहुत अमेजिंग लगे हैं। मैं तारीफ़ करना चाहूँगा AISHWARYALEKSHMI का, जिन्होंने एक अ, अ, नाव कुमारी जो नैया चलाते हैं उस गर्ल का रोल किया है। जिस तरीके से उसको प्रेजेंट किया गया है, इट्स इट्स अमेजिंग। उसने बहुत अच्छा एक्टिंग किया है। And lastly we are coming to Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya Rai Bachchan is a epitome of eternal beauty. मतलब आप अभी भी उसको देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप एक ड्रीम को देख रहे हो ऑन स्क्रीन। ऐश्वर्या राय बच्चन के नेगेटिव शेड्स हैं और उन्होंने अपने रोल को काफ़ी जस्टिस दिया है।
Coming to CHIYAANVIKRAM, CHIYAANVIKRAM को पार्ट वन में ज़्यादा रोल नहीं मिला है। Hopefully we will see more of him in the second part. जहाँ तक कि jayamravi की बात की जाए, jayamravi ने भी बहुत अच्छा काम किया है और jayamravi को भी हम पार्ट टू में ज़्यादा देखेंगे। सो, uh, karthi एंड त्रिशा को मैक्सिमम स्क्रीन टाइम मिला है अलॉन्ग विथ ऐश्वर्या राय बच्चन। अगर हम मूवी के सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी है और उन्होंने जो सेट डिज़ाइन, जो प्रोडक्शन डिज़ाइन बनाया है, उस समय का चोला किंगडम रिकंस्ट्रक्ट किया है, वो बहुत अच्छा है। लेकिन कंसिडरिंग मूवी की जो music director A R Rahman sir है, तो जिस तरीके का म्यूज़िक, जिस तरीके का बैकग्राउंड स्कोर हम एक्सपेक्ट करते हैं, वो उस लेवल का नहीं था। सो फ्रैंकली स्पीकिंग म्यूज़िक या सॉन्ग्स थोड़े एवरेज है। सो ओवरऑल वर्डिक्ट अगर देखा जाए तो screenplay एंड एडिटिंग में बहुत इश्यूज है और screenplay बहुत स्लो है। Performances wise मूवी बहुत ही अमेजिंग है। मेरा ऑडियंस के लिए एक छोटा टिप है। टिप ये है कि अगर आपको ये मूवी देखना है तो सबसे पहले आप जाकर विकीपीडिया पे सारे जो कैरेक्टर्स हैं उनके नाम और जो कैरेक्टर्स के ओरिजिन हैं उनको समझ लो। वो समझने के बाद आपको ये मूवी अंडरस्टैंड करना बहुत इजी हो जाएगा, क्योंकि मेकर्स ने ये मूवी प्रेजेंट करने में ऑडियंस को इतना डिफ़िकल्टी प्रेजेंट किया है, इसलिए इस मूवी के स्टार्स थोड़े कम हो जाते हैं। वैसे तो मणिरत्नम मेरे भी फेवरेट डायरेक्टर है और मणिरत्नम और ए आर रहमान का कॉम्बिनेशन तो उसके बारे में क्या कहना है, बट कहीं ना कहीं ये कॉम्बिनेशन ने जो मूवी प्रेजेंट किया है एज एन ऑडियंस उसको एंजॉय करना बहुत ही टैक्सिंग हो जाता है, क्योंकि बेसिकली एवरी ऑडियंस मूवी देखती है फॉर एंटरटेनमेंट। लेकिन अगर आपको मूवी एक हिस्ट्री क्लास की तरह लगने लगे तो फिर कहीं ना कहीं मूवी का इंटरेस्ट लेवल कम होता है। So at Wise Movie Reviews we give this movie 2.5 stars on 5। Hopefully आपको हमारा रिव्यू पसंद आया, और अगर आपको हमारा रिव्यू पसंद आया है तो please subscribe to our channel and don't forget to give your feedback in the form of likes and comments. We will be soon coming with more reviews and more analysis. Thank you. Have a good day.